वो बोलती है कि मेरी शादी फिक्स हो गई है तो अब वापस से पृथ्वी पर लौटना है मुझे। यूमो जब वो पिल्स खा लेता है ना तो उसको होश आ जाता है और वो अपने हाथ पे वो पेटल देखता है। इसके बाद वो खुश हो जाता है। जो जौलन होती है ना वो पृथ्वी के लिए रवाना हो रही होती है। तब यूमो उसका शुक्रिया अदा करता है। तो उसे बताती है कि तुम मेन गेट से नहीं, पीछे के गेट का बैरियर तोड़कर पृथ्वी पर जा सकते हो। यूमो अपने सींग से बैरियर पर ज़ोर से मारता है, लेकिन बैरियर तो टूटता नहीं है, ऊपर से वो ज़ोर से जख्मी हो जाता है और ये सब आशुवान दूर से देख रहा होता है। इधर जौलान उसकी फ़िक्र करते हुए देखते हैं तो उसको बहुत गुस्सा आता है। कुछ देर बाद बैरियर में क्रैक आ जाता है। रोते हुए उसको अलविदा कहकर कहती है कि तुम यानदान को ढूंढ लेना और वहाँ से वो चला जाता है। कि युवान सीक्रेट टेंपल जाता है, जहाँ पर वो लोग सीक्रेट जो टेंपल होता है ना, जहाँ पर विश मांगी जाती है, वो टूट चुका था, उसको वो सही कर रहे होते हैं कुछ सैनिक। वहाँ के सैनिक बताते हैं कि ये तो टूटने वाला था, लेकिन किसी मॉर्टल ने अपनी पावर देकर इसे बचा लिया है। वो उसके क्रैक देखकर पता चल जाता है कि ये इमोर्टल कोई और नहीं ज्ञानदान है। अब वो उसे अपनी पावर देकर उसे पूरी तरीके से सही कर देता है, लेकिन इतनी ज़्यादा पावर तो थी नहीं तो वो बेहोश हो जाता है। 800 साल बाद का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर अभी तक उसने जो पावर दी थी पिलर को, उसके बाद से युवान को होश ही नहीं आया था। तरफ मरमैन को एक फेरी बताती है कि एक रिपोर्ट आई है कि एक फेरी 800 साल से ज़्यादा हो गए हैं कि अब तक नाइन है वो रिवर क्रॉस ही नहीं कर पाई है, वो उसी में भटक रही है। उसके दोस्त को पता चल जाता है कि ये कोई और नहीं यानदान है। अगर वो तीन दिनों में रिवर क्रॉस नहीं कर पाई तो मर सकती है, लेकिन एक युवान ही था जो उसको बचा सकता था। तो जिंसी अपने गलत कामों को सुधारने के लिए युवान के पास जाती है और अपनी पावर देती है, अपनी पावर युवान को देती है। जिंसी बहुत ज़्यादा घायल हो जाती है और जिंसी कहती है अपने दोस्त से कि ये बात किसी को मत बताना। इधर लिंगवेन को पता चलता है कि युवान को होश आ गया है। एक कीड़ा सॉन्ग बेड जो किसी की भी बात बहुत दूर से सुन सकता है, उस कीड़े को वो उस युवान के पास भेज देती है। अब उसका दोस्त जाता है युवान के पास और उसे वो रिपोर्ट दिखाता है कि तीन दिनों में अगर यानदान ने वो रिवर क्रॉस नहीं की तो आत्मा पे रैशेस आ जाएंगे और वो जल्दी ही मर जाएगी। युवान बिना देर के फिर से इम्पिटीनेस जो होता है ना वो क्लिप वो उससे फिर से कूदने जा रहा होता है, तभी वापस सुपर मैजेस्टी आ जाते हैं और उस पर चिल्लाने लगते हैं। युवान ब्रिज से कूदने के लिए कोई भी पनिशमेंट खाने को तैयार है। अब और एम्परर से उसे एक बार यानदान से मिलने के लिए भीख मांगता है। एम्परर युवान को इतना गिड़गिड़ाते हुए देखकर उसे परमिशन दे देते हैं। 800 साल बाद यानदान को देखता है कि वो पूरी तरीके से उसके बाल वाइट हो चुके हैं। वहाँ पर यानदान अपना पूरा सब कुछ खो चुकी होती है, उसके सेंसेस भी कमज़ोर हो गए होते हैं, उसे आंखों से दिखाई भी कम देता है। युवान जब उसको ऐसी हालत में देखता है तो एकदम जैसे तड़प सा जाता है कि ऐसे कैसे हो सकता है। अब युवान जाकर यानदान का हाथ पकड़ लेता है तो यानदान को लगता है कि शायद ये झैंग है, तो वो बोलने चलती है कि झैंग, तभी झैंग भी वहाँ आ जाता है। जैसे ही वो कुछ बोलता है तो युवान उसको रोक देता है कि इसको मत बताओ कि मैं युवान हूँ, क्योंकि अगर इसको पता चल गया कि मैं युवान हूँ तो इसे और भी दर्द होगा, तो वो अपनी आवाज़ बदल लेता है और फिर झैंग की आवाज़ में बोलने लगता है। अब वो उससे कहता है कि तुम थोड़ा आराम कर लो, तो बोलती है लेकिन मेरे सेंसेस तो बहुत कमज़ोर हो रहे हैं, लेकिन मेरी एक भी याद नहीं मिटी है, मुझे सब कुछ एकदम पहले जैसा याद है, तो इससे बढ़िया है कि मैं तीन दिन बाद मर ही जाऊँ। युवान बोलता है ठीक है लेकिन चलो थोड़ा आराम कर लो। अब वो वहाँ पर लेकर जाता है, जो उसने लोटस अपने हाथों से बनाया हुआ होता है ना, उस पर जलाता है और बोलता है कि इसमें ला रही है तुम्हें, तो बोलती है हाँ हल्की हल्की सी आ रही है। उसके बाद वो उसके हाथों को गर्म करने के लिए उसको एक वार्म एक बॉटल देता है, बोलता है इसको पकड़े रहो। वो उसको पकड़ती है तो बोलता है तुम्हें ठीक लग रहा है ना, तो वो बोलती है हाँ ठीक लग रहा है। तो युवान थोड़ा सा तो उसके मन में उम्मीद जगती है कि इसको बचाया जा सकता है। फिर वो क्या करता है ना कि उससे कहता है लेट जाओ। जैसे उसको लिटाने चलता है, देखता है उसके पैर एकदम लाल हुए रहते हैं, तो वो बोलता है तुमने ये क्या हालत कर ली अपनी, इतनी चंचल थी तुम। बस अपने मन में ही सोचता रहता है कि इतनी चंचल और इतनी ज़्यादा बात करने वाली लड़की की मैंने कभी नहीं सोचा था ये हालत होगी, और वो रोने लगता है। अब हम इधर देखते हैं कि जो आसवान और होते हैं ना, वो आसवान क्या करता है ना, जॉलन से हमेशा मिलने आता है, लेकिन 800 साल के बाद भी उसने अभी तक आसवान से शादी नहीं की थी, क्योंकि वो हमेशा उसे इग्नोर करती थी और जब भी उस, वो उससे मिलने जाता था तो वो कह देती थी कि वो बीमार है और वो शादी नहीं कर सकती। लेकिन इस बार आसवान कहाँ रुकने वाला था, वो अंदर चला जाता है, देखता है कि जॉलन ऐसे बैठी रहती है, बोलता है कि तुम 800 साल से बहाना बना रही हो मुझसे शादी ना करने का, लेकिन अब तो तुम्हें शादी करनी ही पड़ेगी, देखता हूँ तुम कैसे रोकोगी। वो बोलती है मैं नहीं करूँगी, तुम कुछ भी कर लो। तभी योमो ने उसे एक गिफ्ट दिया था, वो उसके हाथों से गिर जाता है। वो जैसे उसको उठाने चलती है तो आसवान क्या करता है ना, उसे पहले ही उठा लेता है और बोलता है कि जब तक तुम मेरे से शादी नहीं कर लेती ना तब तक तो मैं ये तुम्हें नहीं दूंगा। बोलती है कि दे दो मुझे, तो बोलता है पहले शादी के लिए तैयार हो जाओ। अब वो क्या होता है ना कि वो जो साउथ सी है वो वहाँ की प्रिंसेस है, वो सिर्फ वहाँ पर राज करने के लिए उससे शादी करना चाहता था। आसवान होता है वो अपने फादर के पास जाता है जो कि ड्रैगन किंग होते हैं, और वो उसे स्नेल दिखाता है जो कि यूमो ने यूमो जो कि अभी वो छीन कर लाया था। उसे देखते ही उसके फादर जान जाते हैं कि ये तो नाइन्थ क्लैन के डिसेंडेंट का है, ये सिर्फ उन्हीं के पास हो हो सकता है। जब पहले ये लोग थे तो इन्हीं का राज पूरे समुद्र पर हुआ करता था, तो इससे पहले कि वो अपनी आवाज़ उठाए तुम्हें उसको मारना होगा, तो वो अपने फादर से इजाज़त लेकर पृथ्वी पर जाने के लिए तैयार होता है और बोलता है कि वो जल्दी से जल्दी यूमो को मार गिराएगा। उसके फादर बोलते हैं हाँ ठीक है। इसके बाद हम इधर देखते हैं कि जो युवान होता है वो क्या करता है ना कि यानदान के पास होता है और उससे यादों को अच्छा करने के लिए वो एक लोटस का पूरा तालाब बना देता है और बोलता है कि तुम महसूस करो कि यहाँ बहुत सारे कमल हैं। बोलती है कि ठीक है, वो महसूस करती है, लेकिन वो क्योंकि दो प्यार करने वाले एक साथ होते हैं तो वो तितली वहाँ पर आ जाती है। तो उस तितली को देख कर उधर झैंग खड़ा होता है और बोलता है कि अरे ये प्यार करने वाली तितली यहाँ कैसे आ गई। थोड़ा हल्की सी आवाज़ जो है यानदान सुन लेती है और बोलती है झैंग कहाँ बोल रहा है। तुरंत ही युवान उसके गले को बंद करता है और बोलता है कि कुछ नहीं, वो बस ऐसे ही बोल रहा है कि तितली आ गई, ऐसा कुछ नहीं है। बोलते हैं लेकिन यह जहाँ पर प्यार करने वाले होते हैं वो तितली तो वहीं आती है। बोलता है ये फॉरबिडन रिवर है, यहाँ पर तो बहुत सारे प्यार करने वाले बिछड़ जाते हैं।
अब ये यानदान ने क्योंकि उसे झैंग समझ रही थी तो बोलती है मेरा प्यार तो एक तरफा था, तो ये तितली भला जन्म भी कैसे लेगी। ये सुनकर युवान को थोड़ा बहुत दुख होता है, लेकिन फिर भी वो अपने आप को संभालता है। अब हम इधर लिंगवेन को देखते हैं कि जो एक किंग होते हैं उनको बुलाती है और बोलती है कि आप बहुत दिनों से बीमार हैं, आप अपने आप को सही कर सकते हैं सिर्फ उस फोर लोटस लीफ के द्वारा। तो अभी वो फॉरबिडन रिवर पर है, आप जाकर उसको मार गिराइए और अपने आप को ठीक कर लीजिए। इधर युवान और यानदान दोनों आपस में बात कर रहे होते हैं, तभी उधर से जो वो किंग होते हैं वहाँ पर हमला कर देते हैं। यानदान को पकड़ने के लिए लड़ाई शुरू हो जाती है। ये है कि युवान यानदान को बचाने के लिए उसे एक प्रोटेक्शन में डालता है और उसके कानों को थोड़ी देर के लिए बंद कर देता है और करता है वॉर जो वो किंग होते हैं। लेकिन वो जैसे ही किंग पर वॉर करता है उसे पता चल जाता है कि ये किंग है, को तीन तीन लॉर्ड के द्वारा इसे मार दिया गया था, लेकिन ये आज तक ज़िंदा कैसे है और इसे ऐसे कैसे इसका हाथ ख़राब हो गया और इसका हाथ वहीं पर ख़राब हुआ था तब से सही नहीं हुआ, लेकिन ये आज तक यहाँ पर कैसे है इसके बारे में उसे पता नहीं लग रहा था। उधर किंग हेडो को भी पता चल जाता है कि ये युवान है, है कि मैं तो यहाँ पर फोर लीफ लेने आया था। और उधर वो जो लिंगवेन ने वो जो कीड़ा भेजा था ना, युवान को उसके बारे में पता चल जाता है, वो उसे जलाकर वहीं राख कर देता है। इतनी देर में अब यहाँ पर युवान एक चीज़ तो समझ गया था कि हमें मुझे जल्दी से जल्दी कुछ ना कुछ करना ही पड़ेगा। तो अब यानदान की यादें तो जा नहीं रही थी, तो वो क्या करता है ना, पीछे देखता है कि यानदान तो वहाँ पर है ही नहीं, वो अकेले रिवर क्रॉस कर रही होती है यानदान। तो युवान जाता है और बोलता है कि तुम अकेले क्यों रिवर क्रॉस कर रही हो? तो वो बोलती है कि ये मुझे अकेले ही करना है, वैसे भी कुछ ही टाइम बचा है मेरे मरने में, तो अब उसके पास वैसे भी ज़्यादा टाइम नहीं है, तो तुम यहाँ से जाओ। और हेड किंग के टारगेट वो है। अब युवान यहाँ पर अपनी पावर से एक पिल बनाता है जिसके ज़रिए वो डार्क फोर्सेस के पास जाता है और उससे मेमोरी इरेज करने के लिए पावर माँगता है। तो यहाँ पर जो उसके तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तीन क्वेश्चन में उसे सही जवाब देना ही देना है। तो पहला और दूसरा तो उसका गलत हो जाता है, तीसरे में वो कबूल करता है कि हाँ वो उसे अपने प्यार को बचाने के लिए सिर्फ ये करना चाहता है। तो वो उसके पास पिल्स आ जाती है और जैसी ही पिल आती है वो यानदान को खिलाने जाता है और वो अपनी पुरानी बातें याद करता है, उसके माइंड में घुसकर सारी चीज़ों को रिवाइंड करता है, फिर उसे लास्ट किस करता है और बोलता है कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, बट ये हमारा आखिरी टाइम है, अब तुम अपनी तरफ और मैं अपनी तरफ, और उसे अलविदा कहता है। बाहर भी वो आकर किस करता है क्योंकि उसका हार्ट जो होता है आधा होता है तो उसे बहुत दर्द हो रहा होता है अपनी यादें भूलने की वजह से, तो उसको किस करके उसको थोड़ा सा रिलीफ देता है। फिर क्या करता है ना, उसे ज़मीन पर लिटा देता है। होता है कि जैसे ही लैंटर्न बुझेगी तुम वैसे पृथ्वी पर चली जाओगी। तो वो देखता है कि लैंटर्न बुझ गई और वो पृथ्वी की तरफ जाने लगती है यानदान, और वो खूब तेज़ रोता रहता है। तभी अचानक उस पर कोई हमला करता है। वो देखता है कि वो इंसान पूरा मुखौटा पहने हुआ होता है और उस पर वो उतनी ही तेज़ी से हमला करता है। तभी युवान को पता चल जाता है कि ये वो बस इसे डिस्ट्रैक्ट कर रहा है, असली वजह तो कुछ और है। वो फिर किंग हेडो को देखने आता है जहाँ पर उसे पहले ही मार दिया गया होता है। अब युवान बिना देर किए सुप्रीम मैजेस्टी के पास जाता है और बोलता है कि मुझे पता चला है कि जो हेवनली किंग वॉर हुआ था उसमें कुछ ना कुछ तो गड़बड़ हुई थी जिसकी वजह से मुझे पृथ्वी पर जाना पड़ेगा और मुझे इन सब चीज़ों के बारे में पता करना पड़ेगा। तो सुपर मैजेस्टी बोलते हैं कि ठीक है तुम जाओ, लेकिन ये बात किसी को पता ना चलने पाए कि तुम किस मकसद से गए हो। सबसे ये बोल दो कि तुम जो उस क्लिप से कूदे थे इसकी वजह से तुम्हें ये सज़ा मिली है कि तुम एक इमॉर्टल बन गए हो और अपनी सज़ा भुगत रहे हो।